Hi, I'm Muniza Riaz, welcome to GlitzVisionUSA। तो इस वीक के वीकेंड के वार पर हमने देखा कि भाई करण तेजा की रिलेशनशिप पे क्वेश्चन हुआ, उमर की करण की दोस्ती पर क्वेश्चन हुआ, और फिर उसके बाद जो है तेजा ने एक ऐसी बात बोली कि कोई मेरा इस घर में दोस्त नहीं है, और ये चीज़ करण एक है बस, बाकी कोई दोस्त नहीं है। ऐसे कोई दोस्त नहीं है, लेकिन हमेशा आप किसी ने, तो इसका मतलब जो साफ ही है कि आप लोगों को यूज़ करते करते आई हो, अपने कन्वीनियंट के हिसाब से दोस्त बनती हो, फिर वो आपको आगे ले जाता है, सबसे नाइस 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 बन के घूमती हो, और फिर अब बोल रही हो कि कोई मेरा दोस्त ही नहीं है। तेजा और करण की जो रिलेशन पे बात हुई, उस पे जो करण को क्वेश्चन किया बिल्कुल सही किया कि वो स्टैंड नहीं लेते हैं। ये हमने हमेशा बोला है कि जहां करण को स्टैंड लेना होता है ना, वो नहीं लेता है और बहुत सेफ प्ले करने की कोशिश करता है और वो किसी की तरफ नहीं होता और ऐसे अपनी दोस्तों को छोड़ देता है, जो कि गलत दिखता है। उमर के लिए तो वो जाके बोलेगा, तेजा को भी बोलेगा सॉरी बोलो, लेकिन करण उमर को नहीं बोलता है कि तेजा से सॉरी बोलो। और इस तरह की बहुत सी बातें हुई कि मतलब करण जाके मतलब रश्मि के लिए खेलते हैं, जो हमने देखा तेजा ने पूरा वीक बोला तो उसी पे बात हुई, और जो करण को बोला गया वो कहीं गलत नहीं था, वो वाकई स्टैंड नहीं लेते हैं। वो, वो जो है, जिस टाइम पे जैसे मैंने बोला खड़ा होना चाहिए नहीं होते, तो वो सारी बात हुई। और फिर हमने देखा कि अब आज, आज जो है, आज जो है फिर हमने देखा कि आज जो है ये यूज एंड थ्रो वाला टास्क हुआ, मतलब एक्टिविटी की गई, और सलमान खान जब अंदर गए तो उन्होंने थोड़ा ये मस्ती मजाक भी किया और बोला भी लोगों को कि तुम लोग की आंखें खुली नहीं खुली वाली बात भी हुई, और जिसपे थोड़ी मस्ती हुई कि जो है आ, सबसे बड़ा फेंकू वाली बात हुई जिसपे बोला गया कि अभिजीत और राखी हैं, और जो कि हम देखते हैं उनकी बातें और इसकी बातें, और फिर वो कुछ को, कोविड के इंजेक्शन की भी इंग्रेडिएंट्स वगैरह लेके तो राखी की मस्ती मजाक। फिर यूज एंड थ्रो वाली एक्टिविटी हुई जिसमें जो है ना प्रतीक ने कहा कि जो तेजस्वी है ना वो करण मतलब करण ने यू करण ने यूज किया है, मतलब तेजस्वी को इस तरह से बोला, अपने मैनिपुलेट करके चलाया है, इस तरह प्रतीक ने कहा। निशांत है, उन्होंने कहा उमर को करण ने यूज किया है और रश्मि ने भी, दोनों ने यूज किया है, जो कि हम कह सकते हैं। मगर रश्मि दोस्त थी, रश्मि को एक एक उसके साथ फीलिंग्स थी, लेकिन हाँ उसने आके बहुत सारी चीज़ें उमर को कह के बहुत हद तक उमर को हेल्प की थी, ना कि यूज़ किया था। वो उनकी जेन्युइन दोस्ती थी, जेन्युइन था वो सारा रिलेशन। और शमिता ने कहा अभिजीत जो है ना देवो को यूज़ किया है टीआरपी के लिए, क्योंकि वो उन्होंने वो एक बात बोली थी कि बीबी मराठी में भी जो है ना वहाँ कोई लड़की थी इस तरह की बात पे। तो शमिता ने बोला देवो जो है वो तेज को बोला ब्लाइंडली इन लव, तो उन्होंने बोला कि करण यूज्ड, मतलब करण से यूज्ड हुई हैं। तो बेसिकली बहुत ज़्यादा देवो को बोला गया है कि मतलब अभिजीत ने यूज़ किया है या फिर तेजा को बोला है कि करण ने यूज़ किया है। तो इस तरह की बात हुई। और रश्मि ने भी बोला कि उमर को यूज़ हुआ है तेजा, खुद अपने को भी बोला, करण को भी बोला। तेजा ने भी बोला करण का उमर ने यूज़ किया, करण का उमर ने यूज़ किया। तो हाँ थोड़ा कह सकते हैं कि उसका हाथ पकड़ के वो भी चला है कि कहीं ना कहीं, और मगर एज सच यूज़ बाद में आके वो लगने लगा था कि भाई मेरी गर्लफ्रेंड के लिए बोल या मेरा हो, तो उनकी सोच से उन्होंने ये बोला। राखी ने बोला अभिजीत ने यूज़ किया देवो ने entertainment के लिए या इस तरह की बातें की, अभिजीत का यूज़ किया है देवो ने। और उमर ने बोला तेजा ने यूज़ किया है देवो को। राखी ने बोला सच बोल रही है, मतलब इस तरह की बात हुई। और अभिजीत ने भी कहा देवो ने मेरा यूज़ किया, मतलब अभिजीत को लग रहा है कि देवो ने यूज़ किया, लेकिन मोस्टली देवो का यूज़ हुआ है, ये बात हुई तेजा की। तो फिर उसके बाद जो ना देवो ने भी राखी से बोला कि मतलब मैं तो नहीं जाती थी और ये आप ही मुझे बोलती थी माफ़ कर दो, इस तरह की बातें हुई। खैर अरबाज खान घर में आए कुछ तो चैलेंज लेकर, जो कि हमें दिखा नहीं है, नो चैलेंज कुछ तो, और वो शायद दिखेगा। और फिर जो है ये पैनलिस्ट आए, ये बिग बॉस ने के जो पैनलिस्ट आए जिसमें गीता कपूर आई निशान को सपोर्ट करने, दिव्या अग्रवाल आई करण और उमर को, विशाल सिंह आए देवो को करने, और राहुल महाजन राखी को करने आए थे, लेकिन उनके पास कुछ था नहीं। कश्मीरा शाह आई थी तेजा की सपोर्ट में, और देवलीना बनर्जी आई थी, देवलीना बोली दिबीना, देबीना बनर्जी प्रतीक और रश्मि के लिए उन्होंने बोला। और जो है ये जो है ना क्या इन्होंने ऐसे दिखाया कि प्रणीश और देवों में से एक जो है ना टिकट टू फिनाले ले सकते हैं, ये जो सात लोग गए हैं ना इनको रिप्लेस करके, लेकिन एंड में ऐसा कुछ बात हुई नहीं है, तो देखें क्या होता है। और कश्मीरा ने कहा कि करण की जो है ना पिक उन्होंने फाड़ी सबसे पहले, और उन्होंने बोला कि जिस तरह से वो तेजा से बात करते हैं, वो सारे जो वर्ड्स उन्होंने उनकी शक्ल पे बोला था, तेरी इज्जत नहीं है, और बहुत सारी ऐसी बातें वो गुस्से में उस दिन उन्होंने बोली थी। तो उन्होंने बोला कि करता है तेजा से, और करण की जगह उन्होंने बोला मैं प्रतीक को देना चाहती हूँ, इस तरह से उन्होंने बोला। तेजा को बोला कि प्यार में मत पड़ो, तो दिव्या भी उन्हें बोली भाई पढ़ो पढ़ो, तुम करो, तुम्हें जो करना है करो, तुम्हें लोग बोलेंगे, इस तरह से बातें। और तेजा ने भी बोला कि मुझे मुझे जो करना है मैं करूंगी, I allowed him to talk to me like that, मतलब उन्होंने अलाउ ही किया। तो फिर बिग बॉस हमको दिखाते हैं कि वहाँ तो अलाउ ही है, तो फिर इसकी इतनी इतना दिखा दिखा के सिंपैथी ब्ला ब्ला हम पे क्यों थोप रहे हो, जब वो दोनों राजी हैं ये सारी बकवास के साथ, तो तो हमें क्यों बोल रहे हो। उन्हें जब are they fine तो फिर हमें क्यों बोल रहे हो if they are fine ना? तो इसलिए। एनीवेज उसने बोला, उसने करण का साथ ही दिया और उसने बोला स्टैंड इसलिए नहीं लिया कि उसे पता है कि मैं मैं कर, ले सकती हूँ, मैं डील कर सकती हूँ इस तरह की बातें। मतलब वो सपोर्ट ही करी थी। जो इतना पूरा एपिसोड काटा गया था ना आ, कल के आ, तेजा बेचारी है, रो रही है, सिंपैथी और अपना सारा कुछ लेने के बाद फिर वो करण को ही बोलती है नहीं नहीं he is allowed and all. तो फिर भाई यहाँ दिमाग का दही दोनों बैठ के क्यों कर रहे हो, मेकर्स क्यों करवा रहे हैं, अच्छा गेम दिखाओ भाई। और फिर जो है दिव्या आई और दिव्या जो है वो उन्होंने शमिता की पिक्चर निकाली कि वो डिजर्व नहीं करती हैं और निशान करता है, ठीक है, उनकी सपोर्ट निशान की तरफ थी उस उस टिकट टू फिनाले के लिए। और शमिता कह रही है मेरा घर है, मैं रहूंगी, इस तरह की बातें, I am new Shamita Shetty, did you not like it, इस तरह से। और दिव्या ने बोला कंट्रोलिंग एटीट्यूड है। दिव्या ने बोला कि कितनी बार आएंगी, जीती क्यों नहीं, यही एटीट्यूड रहा तो चार बार भी आएंगी तो नहीं जीत पाएंगी, इस तरह की बातें। शमिता कह रही है मैं तो आऊंगी, मैं तो आऊंगी, तुझे तो बुलाया भी नहीं। और दिव्या नेहा को बोल रही है अटेंशन के लिए ना ट्वीट करती है। शमिता कह रही है तू तो बहुत कुछ करती है अटेंशन के लिए। तो भाई घमासान था दोनों का, मतलब ऐसा लग रहा था हम बिग बॉस देख रहे हैं वाकई, जो लड़ाई हो रही थी तो मजा भी आ रहा था दोनों का वो आर्ग्यूमेंट देख के, और दोनों तरफ से वार चल रहे थे। और वैसे दिव्या को अच्छा रोस्ट किया, मतलब सारे ओटीटीएंस मिल गए थे, ऐसा लग रहा था ओटीटी चल रहा, ओटीटीएंस मिल गए थे अगेंस्ट दिव्या। पर दिव्या ने भी बहुत डट के लड़ा है जबरदस्त। और सलमान ने बोला बड़ी बात है ये कि ओटीटी से मतलब ये सब आए और अभी तक यहाँ पर हैं, मतलब निशान, प्रतीक, शमिता और सलमान ने थोड़ी मस्ती भी की कि वरुण को सल्यूट किया है एंड ऑल, क्योंकि जिस तरह से दिव्या बात करती है तो थोड़ी छेड़छाड़ भी हुई उनके। दिव्या ने बोला हाँ वो उसको पता है मैं ऐसी हूँ और मुझे पसंद भी करता है, तो डेफिनेटली करता है ऐसी, आपकी कुछ तो चीज़ उसको ट्रैक की होगी जो आपके साथ है, और दो में अंडरस्टैंडिंग होती है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है तो ही होता है। तो वो ज़रा अच्छा सा एक माहौल भी बन गया, एक फाइट भी हुई, लेकिन शमिता शेट्टी भी बड़ी बजा रही थी, नेहा भी मिल गई साथ, तो काफ़ी बेचारी दिव्या को रोस्ट किया गया है वहां पर। और जो है ये हुआ आर्ग्यूमेंट। फिर जो है नेहा आई और उन्होंने ना बोला अभिजीत डिजर्व नहीं करते हैं, और नेहा ने बोला कि आप मुझे संस्कार सिखाना चाहते हैं, क्योंकि ये जब आने से पहले इन्होंने मीडिया जब गई थी तो वो उन्होंने यही बोला था कि मैं अंदर जाके ना इनको संस्कार सिखाऊंगा, लेकिन आपने अपने ही संस्कार दिखा दिए। और ये हमें पता है जो संस्कार आप लोगों को सिखाने आए थे, आप क्या कर रहे थे, आपकी बातें कैसी थी, आपने किस तरह से बोला एक लड़की को कि जूती आ, मतलब जूती बोला और पैर की जूती और इस तरह की बातें करी। तो बिल्कुल आप आप गलत ही दिखे हो, आप जो संस्कार की बात कर रहे थे नहीं दिखा आप में वो। फिर नेहा ने ये जब बात बोली कि मारूँगी करके तो जूती से तो अभिजीत बोल रहे हैं कि मेरे भी जो है ना दोस्त, मेरी भाभियाँ, मेरी गर्लफ्रेंड, मेरे पता नहीं कौन कौन जो है ना तुझे टकला करेंगे एंड ऑल। उन्हें खुद नहीं पता था क्या क्या बोल रहे थे वो। सलमान को बोल रहे थे रोके इन्हें, और सलमान ने भी बोला मैं तुम्हारे वो क्लिप्स दिखाऊं, तो संस्कार की बात हुई तो कि जिसमें वो बहुत बड़ी बड़ी गालियाँ दी हैं जो कि म्यूट कर दी गई थी एपिसोड में, तो वो उस चीज़ को ही सलमान ने हाईलाइट किया। और उन्होंने बोला नेहा ने कि अभिजीत की जगह ना प्रतीक को दूँगी, तो फिर सलमान ने बड़ा छेड़ा और प्रतीक के चेहरे पे बड़ी सी स्माइल थी और जो है सलमान छेड़ रहे हैं उनको, नेहा को, कि अच्छा मतलब देख लो शमिता और के ना क्या कर रही है ये, तो मैं सपोर्ट करने आई है लेकिन वोट प्रतीक को ही जा रहा है। तो थोड़ी सी वो छेड़छाड़ थी। और फिर जो है विशाल सिंह आए और उन्होंने बोला कि वो अभिजीत की जगह ना देवों को देना है। ऑब्वियसली वो देवों के लिए आए हैं, वो चाहेंगे देवो ही जाए। और उन्होंने बहुत उनसे कहा कि तू नाइस है पर यू आर डूइंग रॉन्ग, जो उस आदमी को इतने चांस दे रही है, इतना कुछ करने दे रही है। और हमारे साथ भी बाहर बहुत बार गलत हुआ है, लेकिन आ, हमने उनको हटा ही दिया है, उन लोगों से ताल्लुक ही ख़त्म कर दिया, उनको वो कर दिया, तो तू भी ऐसा कर। तो सलमान ने उनसे पूछा भाई आपके साथ भी गलत हुआ है, तो वो थोड़ी सी मस्ती उनके साथ की और बोला विशाल ने कि टेक अ स्टैंड, तो जो कि बिल्कुल सही बात बोली कि देवलीना ये कर रही हैं, वो बहुत हट सकती हैं, बिल्कुल उनको वाइप ऑफ कर सकती हैं, बट वो नहीं करती हैं। दिबीना आई और दिबीना ने बहुत अच्छे से बात की, हर एक को जो जो बोला वो बहुत अच्छा बोला। उन्होंने बोला कि as an audience I love your game Pratik को। उन्होंने बोला मैं आपको नहीं जानती हूँ लेकिन जो मैंने आपका गेम देखा है मैं बहुत पसंद करती हूँ। और फिर थोड़ा उन्हें बोला देवदास लुक अच्छा लगता है आप पे, मतलब प्रतीक देवदास बना दिया प्रतीक को। हमें ऐसा प्रतीक देवदास लगा नहीं है बट ठीक है, ही लुक्स गुड। उन्होंने बोला अच्छा बुरा जैसा खेला है दिखा है मगर दिखता रहा है। ये बात हमने भी बोली है कि कहीं गलत भी गया है ना लेकिन रहा है, दिखा है, तो वो वाली चीज़ पे। और ऐसा कोई नहीं है कि जो सारे सेंट यहाँ चल रहे हैं, हर इंसान ऊपर नीचे होता ही है, बस जस्ट कि आप कैसे कंट्रोल करते हैं, आप कैसे चीज़ों को जब आपको बोला जाता है तो आप उसको करेक्ट करते हैं नहीं करते हैं, ये वाली बात होती है। और ये भी बोला कि लॉट्स ऑफ फैंस बनाए हैं आपने, इजी मत जाओ वाली बात की। और सलमान ने इसे जो एडवाइस दी थी एग्रेशन पे, तो उसने पूरा अपने दिल पे रखा, लिखा और उसने वो फॉलो किया और इतना सीरियस लिया उन्होंने ये बोला और कहा कि टास्क को जोक नहीं बनाओ। मतलब वो जो देव, देवो और रश्मि वाला हुआ था, क्योंकि वो बड़ा नीचे नीचे पानी डाल रहा था, ये मतलब टास्क है, टास्क को अच्छे से करो, इतना ओवर भी नहीं जाओ तो इतना ऐसे भी नहीं हो जाओ। तो एक एक, एक एडवाइस दी उन्होंने कि वो फुलिश दिख रहा था, जो कि बात बिल्कुल सही बोली उन्होंने। और संभल के खेल रहे थे और जैसे मैंने बोला अच्छी एडवाइस दी उन्होंने, बोला कि खेलो गेम एक तरह से। और फिर उन्होंने अभिजीत के लिए बोला कि डिजर्व नहीं करते हैं। अभिजीत को लगता है कि वो फनी है, ऑडियंस को लगता है ही इज़ फनी। और उन्होंने दिव्या की एग्जाम्पल भी दी कि दिव्या अभी बोल रही थी कि ये तो ऐसे ही बोलता है, इसकी मतलब बातों को ध्यान नहीं दो। मगर उन्होंने कहा इनका दिमाग बहुत चलता है, जब वो प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहे होते हैं टास्क वगैरह को लेके तो वो बहुत अच्छे से बोलते हैं। उन्होंने करण को बोला मुझे लेके जाना, फिर मैं तेजा को लाऊंगा, इस तरह की बातें बहुत उन्होंने दिमाग लगाया था। और जो कि बात बिल्कुल सही बोली, हमने भी बोला था कि वो ऐसा नहीं है कि उनका दिमाग वर्क नहीं करता है, बहुत वर्क करता है, लेकिन जब वो बातें कर रहे होते हैं ना, कुछ भी बोल रहे होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो उनको समझ नहीं है, उनको सब समझ होती है। और वो वाली बात भी बोली, वो जो उन्होंने देवलीना को बोला था कि मैं तुझसे शादी करूंगा, फिर तुझे जो करना है छोड़ दूंगा, इस तरह की बातें जो की थी। और देवलीना ऐसी ले रही थी, लेकिन उन्होंने देवलीना को भी बोला कि जो है ना आप सॉफ्ट हैं पर आप भी रॉन्ग हो, इतना कोई किसी को माफ नहीं कर सकता, रॉन्ग को जस्टिफाई करना भी रॉन्ग है, आप उससे मुद्दा बनाना चाहती हो इसलिए छोड़ दे छोड़ देती हूँ उनको टाइप। तो बहुत बिल्कुल सही बोला कि भाई एक दफा किसी ने तुम्हें कहा तो बंदा बार बार उसके बोलने पे ऐसे क्यों जाएगा, इसका मतलब है आपको भी पता है। और ये बात हमने भी बोली थी कि देवो जाती इसलिए कि उस वो कुछ बोलेगा एंड then मुद्दा बनेगा, तो वो वो बनाना चाहती हैं, इसीलिए वो उनको माफ करके आगे जाती हैं कि इससे मैं अपने मुद्दे लूँ तो मैं मेरे लिए हेल्प होगी गेम के लिए। तो ये वाली चीज़ उन्होंने बोली और जो कि बहुत सही बोली। और फिर गीता आई, गीता कपूर, और उन्होंने बोला कि राखी को छोड़ के ना मैं सबको निकालना चाहती हूँ, जो भी टिकट टू फिनाले में गए ना, मतलब रश्मि, करण, तेजा, उमर, अभिजीत और शमिता, सभी को मतलब बोला उन्होंने मैं सबको निकाल के ना निशान को रखना चाहती हूँ। और उन्होंने बोला राखी क्योंकि प्ले भी कर रही हैं, एंटरटेन भी कर रही हैं, और निशान को मैंने जैसे बोला सबको रिप्लेस करेंगी निशान से। तो बहुत सही बोला गीता ने कहा कि तुम निशान को कि तुम जो है ना बहुत अच्छा खेल रहे हो, तुम हम सबको रिप्रेजेंट कर रहे हो, हम बहुत प्राउड फील करते हैं, इस तरह की बातें भी उन्होंने कही थी।
निशान को, और उन्होंने ये भी बोला कि जो लोग तुमको नाग बोलते हैं ना, वो ही बाद में जाके ना तुमसे काउंसलिंग के लिए तुम्हारे पास ही आते हैं। तो ये हमने देखा है, जो बोलते हैं डसता है, नाग है, ये है, वो है, वो सारे लोग निशान के साथ जाके बैठते हैं, निशान से बातें करते हैं, निशान से लेते हैं हर चीज़ का मतलब कि क्या करें क्या नहीं करें, अपनी बातें हमने हर किसी को देखा है। प्रतीक और निशान तो साथ ही चल रहे हैं, ओ टी टी से ही चल रहे हैं इन लोगों का। तो एक जो बन गया बॉन्ड वो तो चल ही रहा है, लेकिन जो बाकी लोग हैं, चाहे वो जय भानुशाली हो जो कि बाहर निकल गए हैं, चाहे वो करण कुंद्रा हो, चाहे वो तेजस्वी प्रकाश हो, चाहे वो कोई भी हो, घर के अंदर वो जब जाके बैठते हैं तो उन्हें कहीं ना कहीं पता होता है कि निशान भट्ट का माइंड बहुत चलता है, बहुत सही से चलता है। तो इस तरह की बात की उन्होंने। ये भी बोला, करण के लिए भी बोला कि स्मार्ट प्लेयर हैं पर सबको ऐसा दिखाते हैं कि सैड स्टोरी चल रही है उनकी। और ये बात भी मैंने आप लोगों को पहले ही बोली थी कि ही प्रिटेंड, वो ऐसा दिखाते हैं, वो उन्हें पता है ऑडियंस के इमोशंस को कैसे लेना है। तो वो बात भी उन्होंने मेरी सही करी, तो वो चीज़ उन्होंने बोली। और ये बात भी बोली निशान को कि तुझे लग रहा है कि वो तेरा एक दोस्त है, लेकिन वो उसको चांस मिले तो तुझे सबसे पहले काटेगा, इसका मतलब है कि you are a strong player. ये वाली बात डाली। उन्होंने बोला निशान डेडिकेटेड है, शो के लिए प्यार है उसका, लोगों को क्यों नहीं लगता कि you deserve ticket to finale, मतलब घर वालों ने उसको हटाया, क्यों उन्हें नहीं लगा कि निशान डिजर्विंग है। तो वो बात बिल्कुल सही बोली। और प्रतीक उस टाइम बहुत जेन्युइनली निशान के लिए हैप्पी हो रहा था, उसको थपक भी रहा था, खुश हो रहा था, ताली बजा रहा था, जो कि दिख रहा था, क्योंकि वो जानता है कि निशान अच्छा है, डिजर्विंग है, he is playing really well. और विशाल जो है ना, वो उनका हमने पहले भी देखा था, लास्ट वीक भी जब आए थे तो वो कुछ थोड़ा उनका ना प्रतीक के अगेंस्ट ही दिख रहा है। वो, वो अभी भी बोल रहे हैं कि तू जो है ना प्रतीक के, के लिए खेलता है, खेला है, मगर अपने लिए खेलता तो और ज्यादा था। पर उसी टाइम जो है ना गीता ने वो बात को काटी और उनका नहीं तुम बहुत अच्छा खेल रहे हो, तो एक सपोर्ट क्या मतलब ये बात उसके दिल में ना बैठ जाए कि वो प्रतीक के लिए ही खेल रहा है, उन्होंने फौरन उसे कट किया। तो ये वाली बात है। राहुल महाजन पता नहीं क्यों आए, उन्होंने आके करण को बस बोला कि उनकी पिक्चर भी निकालनी थी उनको, और फिर उनको बोल रहे हैं कि तू अच्छा है, तू रॉक स्टार है, मगर उन्होंने किसी का नाम वाम भी नहीं लिया है, तो बस ऐसे ही आ गए थे, पता नहीं क्यों उनका कुछ तो दिखा नहीं है, ना तो ज़्यादा बात करते हुए दिखे हैं और ना ही उन्होंने अपना कुछ बताया फैसला। तो सबसे ज़्यादा जो पिक्चर्स निकली वो अभिजीत और करण की निकली, और करण से पूछा अभिजीत के साथ जो भी मतलब कहा गया है सही है, और उन्होंने बोला कि हाँ अभिजीत को नहीं होना चाहिए था टिकट टू फिनाले में। करण ने बोला कि कश्मीरा से कि पहली बार मेरे से मतलब गलती जब अपनी सफ़ाई में उन्होंने बोला तो उन्होंने बोला कि जो है जो तेजा वाली बात के लिए कि वो पहली बार मुझसे गलती हुई और जिस चेहरे को मैंने ऐसे बोला मैं उसी को बहुत पसंद करता हूँ, तो अपने अपने आप को जस्टिफाई कर रहे थे वो। और मेरा गुस्सा है उससे ज़्यादा मेरा प्यार है। सलमान ने भी थोड़ा उन्हें बोला कि कंट्रोल करो गुस्से को, दिखता है तो मतलब बाहर गलत दिखता है। सलमान ने बोला टेक अ स्टैंड, हमें तुम्हारी रिलेशन से कुछ नहीं है, रिलेशनशिप से, बट अपना स्टैंड लिया करो। तो वो रिलेशनशिप सबकी होती है, लेकिन गलत और सही के टाइम पे स्टैंड लेना वो ओपनली दिखना चाहिए। तो वो बात बोली जो कि मतलब कल जो इतना धोया था एपिसोड में, आज सब थोड़ा सही हो गया। और उन पर बहुत ज़िंदगी पड़ी है, अच्छे से गुजारना, मगर अभी जैसे गेम पे गेम खेलो, स्टैंड लो, ये सारी चीज़ें उन्होंने बोली। फिर देबीना ने ऑब्वियसली वो रश्मि को सपोर्ट करने आई थी, तो उन्होंने थोड़ा रश्मि के लिए भी बोला कि अच्छा खेल रही हो, और उमर और रश्मि को बोला आप लोग अच्छे लग रहे हो। उमर को बोला कि रश्मि ने अगर प्रतीक को अप्रिशिएट किया, उसको बोला प्राउड ऑफ यू करके, क्योंकि वो एक अच्छा जेस्चर कर रहा था और वो स्पोर्ट्समैनशिप क्वालिटी है। तो सॉरी, रश्मि से बोला कि तुम्हें सॉरी बोलने की ज़रूरत नहीं थी, तो रश्मि ने नहीं नहीं वो नहीं, वो और भी चीज़ें चल रही थी, इस तरह की बातें हुई। और फिर जो है दिव्या ने भी बोला उमर के लिए, क्योंकि वो करण के साथ उमर को भी सपोर्ट कर रही थी, तो उन्होंने उन्हें बहुत अप्रिशिएट किया, उनको उनको बोला कि आपका गेम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा खेल रहे हैं, और वो उनकी तारीफ कर रही थी। और ऐसा नहीं है कि उमर ने अच्छा गेम नहीं खेला है, उमर ने अच्छे स्टैंड नहीं लिए हों, बहुत जगह बहुत कुछ कंपेयर टू करण उमर ने बहुत ज़्यादा किया है, तो वो वाली चीज़ है। और सलमान मगर लगे थे कि आपने देखा नहीं उमर ने क्या किया लास्ट वीक, और दिव्या ने बोला मैंने मतलब बहुत अग्रेशन देखा, और वो जाहिर सी बात है वो ओटीटी की भी बात कर रही हूँ, उन्हें भी पता है कि ओटीटी में क्या क्या हुआ था। ओटीटी में जो अभी करण के साथ हो रहा है ऐसा ही कुछ ये प्रतीक वगैरह के साथ भी ओटीटी में हुआ था। उनको एक डील दी गई थी और जीशान को बाहर निकाला गया था, जहाँ पे दोनों को निकालने के बजाय सज़ा देनी चाहिए थी। तो उस चीज़ पे उनका थोड़ा रहा था दिव्या का, जो कि बाहर अभी निकाला उन्होंने। और के उमर ने दोस्तियां निभाई हैं ये वाली बात भी बोली। उमर ने बोला मैंने सुना भी और अमल करने की कोशिश भी की। सलमान ने बोला आपने सुना, आपने अमल कर, मतलब मगर किया नहीं, पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा पर अमल नहीं हुआ आपसे, मतलब आपने कोशिश तो की पर अमल नहीं हुआ आपसे, इस तरह की बात की। और गीता ने भी फिर उमर को बात कही जो कि मैंने कही थी, इट्स नॉट लाइक कि वो ऐसा है या वो ऐसा कर रहा है, लेकिन जो देखने में आता है ना उससे जो नॉर्मल ऑडियंस है, हाँ हम अगर फैंडम हैं, हम एक इंटरनेट पे हैं, हम सुलझे हुए लोग हैं, हम सोचेंगे, लेकिन अगर आप ऑडियंस आपको देख रही है TV पे तो आपको उनका सोचना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बहुत से लोग आपको देख रहे हैं। इट्स नॉट लाइक कि एजुकेटेड ही लोग देख रहे हैं, अनएजुकेटेड लोग भी देख रहे हैं, वो जिस तरह से आपको देख रहे हैं आप, अगर आपका प्रोफेशन आप बता रहे हो कि आप डॉक्टर हैं तो वो एक डर आता है, एक एक लगेगा कि भैया इसके पास नहीं जाना। लेकिन उमर ने भी अच्छे से बताया कि जब हम एक बार अपने अपने कोट पहन लेते हैं, अपनी ड्यूटी पे होते हैं तो हम बस डॉक्टर होते हैं। तो वो बात सही है, वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, मगर कोई चीज़ें दिखने में गलत लगती हैं। और ये सिर्फ़ उमर के प्रोफेशन डॉक्टर की बात नहीं है, इवन इवन हम तो बोल रहे हैं ना, Karan as a person, as a human भी हमको लग रहा है कि यार ये बहुत अग्रेसिव है, इससे दूर रहना है। तो ये ये नॉर्मल साइकोलॉजी है इंसान की, डॉक्टर हो चाहे एक नॉर्मल बंदा हो, लेकिन लोगों का अपना रहता है कि अगर उनको ऐसा कुछ दिख रहा होता है तो वो ऐसे लोगों से दूर रहते हैं, ऐसे लोगों से ताल्लुक नहीं रखते हैं। तो वो चीज़ के लिए ही गीता बोल रही थी और वो कही थी, उन्होंने यहाँ तक बोला बच्चा मैं तुझे समझाने, मतलब प्यार से ये बात की उन्होंने, वो उसको अक्यूज करने नहीं आई थी, वो प्यार से समझा ही रही थी, बोल रही थी। एंड she said, Geeta Kapoor ने बोला कि ऐसा दिख रहा है कि आप बहुत एग्रेसिव हो, चेंज योर एटीट्यूड। कश्मीरा ने भी बोला, दिव्या ने भी बोला कि मतलब वो ऐसा थोड़ी करेगा सर्जरी के टाइम पे धक्का की एंड इस टाइप की चीज़ें। गीता ने कहा कि इनहेरिट नेचर होता है, आ जाता है एग्रेसिव, अगर आप उसे रखेंगे ना, उसको सही नहीं करेंगे तो निकल ही आता है। तो वो वाली सिचुएशन में जाने से पहले कंट्रोल करो। और ये वाली बातें हुई। सलमान ने उमर से बोला कि कितनी बार, ये जब सारे पैनलिस्ट चले गए तो सलमान ने उमर से बोला कितनी बार का है एग्रेशन में मत दिखाओ, सुलझे हुए आए थे तुम जब आए थे, और लास्ट टाइम भी मतलब जब वो उस टाइम आए थे थर्टीन में भी तो बहुत सुलझे हुए थे तुम, और बहुत समझाया, हँसते हँसते भी समझाया। मुझे हँसते हँसते ज़्यादा याद नहीं है, अगर आपको याद है तो आप बता सकते हो। समझाया ये पता है, लेकिन जिस इंसल्ट के साथ समझाया ना, सॉरी कोई भी नहीं समझेगा। आप साफ लग रहे थे भड़का के भड़का के समझा रहे हो, तो वो चीज़ ठीक है, आपको लगी कि आपने समझाया, हाँ हमें भी पता है कि आपने बहुत बार बताया, लेकिन the way you said no, वो that was in the way, sorry आपने मेरी बात नहीं सुनी। उन्होंने बोला, बिग बॉस ने वार्निंग दी, आपने सॉरी भी बोला, इस तरह से बोला, और आपने एक दिन प्रतीक को धक्का मारा, जो कि वो मिर्ची विर्ची खिलाने वाला वो जो टॉर्चर टास्क था जिसमें करण निशान का था, तो उस टाइम पे आपने धक्का मारा और दूसरे दिन तो आपने पटक ही दिया प्रतीक को। और ऑडियंस से क्वेश्चन किया था हमने, जिसपे ऑडियंस ने वोट दिए, लेकिन हम भी बाहर जो बाहर लोगों को पता है कि ऑडियंस ने ये वोट नहीं किया था, जनता ने फैसला किया है आपको इस घर में नहीं रहना चाहिए। इस तरह तो सब मतलब सभी जो है ना शॉक थे। It was shocking, it was shocking. Rashmi तो बहुत ही रो रही थी, करण ऑब्वियसली उससे बहुत अटैच था, उसको तेजा को इतना कुछ नहीं था, लेकिन जो बाकी लोग थे मतलब शमिता को भी बहुत ये हुआ क्योंकि वो एक अच्छा था और लोग जानते हैं कि अंदर वाले कि वो अच्छा था, वो इतना बुरा भी नहीं था जितना बुरा उसे दिखाया, जितना बुरा उसे बनाया, सब जानते हैं, मानो या ना मानो सबको पता है।
उमर रियाज इतना बुरा नहीं था। और जो है प्रतीक ने भी उमर को हक किया, दोनों का हक, वो जो दोस्ती हम पूरा सीज़न देखना चाहते थे ना, वो चाहते थे कि ये दोनों रहें और वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते भी थे। उसने भी सॉरी बोला, उसने भी वो क्या, उसने बोला नहीं भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ नहीं है, वो भी बुरा फील कर रहा था प्रतीक। और जो है उन दोनों ने बहुत अच्छे से हक किया, जिस तरह से एक दोस्त करते हैं। और जो है बोला ऐसा नहीं बोल यार, प्रतीक ने उसको बोला। रश्मि ने बहुत रो रही थी, Rashmi was crying so much, दिल से दिखा उसका, जेन्युइन दिखा। करण वाज अपसेट टू, वो भी थोड़े से हुए क्योंकि इतना लेके चला था, एक एक हो जाता है। अब कितना भी बोले फेक है, लेकिन एक रिलेशनशिप एक एक दिल जुड़ ही जाता है और वो जुड़ा ही होगा करण का भी उम्र से, उसकी भी एक बन गई होगी दोस्ती। और जो है रश्मि बहुत ज़्यादा रो रही थी। वो उन्होंने ये तक बोला कि मैं डिज़र्व नहीं करती हूँ, वो डिज़र्व करता था, मैं तो अभी आई थी। और हम भी जानते हैं कि जो डिज़र्विंग था ना उसको निकाला किस लिए है, क्यों निकाला गया है, कुछ भी कह लो, हमें ये गेम पता था, ये पहले से ही था, ये आज नहीं हुआ, ये शुरू से ही उमर के साथ किया गया था, ये साफ दिख रहा था। चीख चीख के मैं उमर फैन को बोल रही थी कि तुम लोग गलत दिशा पे देख रहे हो, तुम सही दिशा पे देखो, प्लान ये है मेकर्स का, मेकर्स का प्लान ये है। बट ठीक है, नहीं मानी तो ना मानी, उमर फैन के उस पे है, उनके ऊपर है। और जो है राखी ने बोला प्रतीक से कि यहाँ नैया डूब जाती है ये सब करने से, और मैं चाहती हूँ कि तू एक बार फिनाले में पहुंच जाए, इस तरह की बात की उसको। अब देखते हैं। और निशान ने बोला करण से कि तूने बहुत कुछ किया, क्योंकि करण बहुत अपसेट थे, तो इस तरह की हमने बातें देखी, जबकि अभी गीता उन्हें बोल के गई थी, लेकिन निशान तो निशांत ही है, दोस्त दोस्ती होता है, वो फिर भी गेम के लिए भी वो अपने करण से एक उनकी जो बॉन्ड है वो उन्होंने नहीं की, उनको जाके कंसोल किया, उनको बोला कि तू यहाँ पहुंचा है, ऐसा नहीं सोचो। करण ने बोला मैंने बहुत दोस्त खोए हैं, जब शमिता वगैरह भी, शमिता ने कहा सही टाइम पर अपने दोस्तों के लिए स्टैंड नहीं, स्टैंड लें, इस तरह की बात करण को बोला, क्योंकि वो बहुत अपसेट थे, पूरा दिन उनका एक तरह से गया। सलमान ने इतनी बातें सुनाई, लोगों ने आके बातें सुनाई, तो उसके लिए तो वो बुरा ही डे है, और उसको ही इतना ज़्यादा गलत दिखाया, ख़राब दिखाया। हम मानते हैं, हम भी बोलते हैं कि करण ये गलत कर रहा है, करण ने ये किया, करण ने ये किया, करण ने ये किया, लेकिन उसके बाद भी जब आपको बहुत सारा आपको ही सुनाया जाए तो वो भी बुरा लगता है। और शमिता ने बिल्कुल सही लगा कि आप बस करेक्शन करो कि जहाँ स्टैंड लेना है वहाँ चाहे दोस्त भी हो चाहे कोई भी हो, you have to take a stand. So she was right. और तेजा ने बोला कि उमर मेरे लिए ना ट्वेंटी उसके बाद भी बोल रही कि ट्वेंटी फोर आवर्स ना मेरी बातें करता था, ख़राब बात करता था, मेरी ही बातें करता रहता था, इस तरह की। और राखी आई और उनको ब्रेड और एग की पड़ी, मतलब एक बंदा भी बाहर गया है, आपको कुछ शर्म नहीं है, आप आते ही बोल रहे हो कि अरे वो तो गया, अब हम ये ब्रेड और अंडे का बंटवारा कैसे होगा।
व्हाट मतलब कोई वैल्यू नहीं है, वह हर चीज़ बस यही है। तो वो थोड़ा खराब दिखा है और इस तरह की कन्वर्सेशन के बाद भले निशान ने बोला कि यार ये तुम लोग क्या बातें कर रहे हो, बाद में करेंगे, लेकिन वो पार्ट तो बने ही थे, तो वो तीनों दिखे हैं। और फिर हमने ये भी देखा कि जो है सलमान ने बोला है कि भाई एक गुड न्यूज़ है, एक बैड न्यूज़ है, तो जो कि पता चलेगी। और देवो को हमने रश्मि से बातें करते देखा, क्योंकि उन्होंने बोला कि पहले सीज़न में जब तुम्हारा बॉयफ्रेंड गया था तब भी मैं तुम्हारे साथ थी और अभी मैं तुम्हारे साथ हूँ, इस तरह की बात हुई। और रश्मि ने बोला उमर अच्छा है, मतलब वो कंपैरिजन हो रहा था, तो देवन ने बोला हाँ ये तुम्हारा जो है ना सच्चा प्यार है उसके लिए, तो इस तरह की बातें हुई। और जो है कल जो है सबको झटका मिलेगा, क्योंकि कल पता चलेगा इनको कि एक्सटेंड हो गया है सीज़न। हमने प्रोमो देखा और जिसमें जो है इन तीनों को निशान, प्रतीक और देवो जो है ना उनको मिलेगा कि इन सारों को स्वाइप ऑफ करके वो टिकट टू फिनाले जीते। लेकिन बात समझ नहीं, जब ये लोग एक टिकट टू फिनाले दे के गए हैं तो फिर प्रतीक के ज़्यादा वोट हैं, तो फिर प्रतीक को ही खेलना भी क्यों है? तो मतलब बिग बॉस क्या कर रहे हैं कुछ समझ नहीं आता, बट ठीक है देखेंगे कल क्या होता है। और फिर हमने देखा कि एक वो टास्क है जिसमें मुंह पे कालिक मलनी है, जिसमें सब एक दूसरे को कालिक मलते हुए दिखाई दिए हैं। अभिजीत बिचुकले का तो पूरा मुंह ही काला था, प्रतीक के मुंह पे एक मार्क नहीं था। तब देखते हैं ये क्या क्या है, ये तो कल ही पता चलेगा। पर आज का एपिसोड जो है ना उसमें सबसे अच्छी जो एडवाइस दी गई है या एक तरह से हेल्प की गई है, उसमें सबसे अच्छे से डिबीना ने बात की है, गीता ने बात की है और बहुत अच्छे से अपनी अपना मतलब बोला है, सपोर्ट किया है। दिव्या मुझे थोड़ी गलत दिखी हैं, क्योंकि अगर आप करण को सपोर्ट करने आए हो तो उनको उनकी गलती भी बतानी है, उनको खड़ा करना है आपको, ना कि उन्हें अच्छा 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 है बस सब अच्छे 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 बोलते रहोगे तो करेक्शन कैसे होगा। इससे ज़्यादा तो कश्मीरा दूसरों ने उसको उसको करेक्ट करने की कोशिश की है, तो आपसे ज़्यादा वो लोग सपोर्ट कर रही थी एक तरह से लग रहा है, क्योंकि अगर कोई गलती बताता है ना वो उसको करेक्ट करना चाहता है। आप गलतियों को बोल रहे हैं इट्स ओके, कर सकते हो, ये भी कर लो वो भी कर लो, तेजा को भी बोला तो ठीक है, क्या पता आपका यही गेम हो, तो देखते हैं। मगर एपिसोड इस उससे बहुत अच्छी लगी। आ, उमर का जाना सबसे ज़्यादा जो इस एपिसोड में बुरा लगा, जबकि हम सब जानते हैं कि वो जाने निकल चुके थे, ये पूरा वीकेंड तक चला है बात, लेकिन उसके बाद भी वो एपिसोड में देखना, उस पर्सन को जाने स्पेशली जाते हुए देखना जो सबसे ज़्यादा डिजर्विंग था। मतलब अगर प्रतीक और उमर मैं कहती हूँ और निशान, फिर उसके बाद बाकी सब हैं, ये तीन मुझे लगता है कि मोस्ट डिजर्विंग है लोग थे, मगर उसके साथ जो भी किया है गलत किया है।
तो ये ये गलत हुआ है। और पर यही एपिसोड थी। अब देखते हैं कल क्या होता है। आपको कैसी लगी, आप क्या कहना चाहते हो, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए। और देखते रहिए Bigg Boss live feed on Voot Select episode every day on Colors TV and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news. And don't forget to subscribe our channel.
Hi, I am Nia Sharma and you're watching me on GlitzVisionUSA.